हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का मिसाइल Classes पर। जैसे कि आप सभी को पता है कि आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ चुका है, इसके लिए आप सभी को हर सब्जेक्ट के सिलेक्टेड क्वेश्चंस को कराया जा रहा है। अगर आप इन्हीं प्रश्नों को अच्छे से करके जाते हैं तो आपसे कोई भी एग्ज़ाम में प्रश्न नहीं छूटने वाला है और आप एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं भूगोल से संबंधित सिलेक्टेड क्वेश्चंस को। तो चलिए हम लोग बिना देर किए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? तो कौन सा राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? राइट आंसर है option number D, Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh जो राज्य है वो चीन की सीमा पर स्थित है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है मणिकरण है। तो मणिकरण कहाँ किस राज्य में स्थित है? तो मणिकरण जो है वो किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है option number C, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में मणिकरण स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रदेशों में कौन सुप्रलेखित प्राचीनतम नगरीय बस्ती है? तो कौन सा सुप्रलेखित प्राचीनतम नगरीय बस्ती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नील घाटी। नील घाटी हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? तो निम्नलिखित में से कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। जो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया क्षेत्र है वो विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, विश्व के सघन जनसंख्या क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन क्षेत्र सम्मिलित नहीं है? वो कौन सा क्षेत्र है जो सघन जनसंख्या क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण पश्चिम अफ्रीका। दक्षिण पश्चिमी जो अफ्रीका है वो विश्व के सघन जनसंख्या क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, विश्व के किस देश की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो विश्व में कौन सा देश है जो जनसंख्या के दृष्टि से एक नंबर पे आता है, यानी प्रथम स्थान है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, चीन। जो चीन देश है वो विश्व के जनसंख्या के दृष्टि से प्रथम स्थान रखता है। अगर हम बात करें भारत, तो भारत हमारा जो देश है वो जनसंख्या की दृष्टि से दूसरे नंबर पर आता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, 2011 की जनसंख्या के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो भारत के कौन से राज्य है जिसकी जनसंख्या सबसे कम है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सिक्किम। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सिक्किम, जो जनसंख्या के दृष्टि से सबसे कम वाला राज्य है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, बिहार के लोग किस भाषा परिवार समूह से संबंधित है? तो जो बिहार के लोग हैं वो किस भाषा परिवार से संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी द्रविड़ियन समूह। द्रविड़ियन समूह जो बिहार के लोग हैं वो इसी परिवार से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व निम्न है? मतलब कौन सा राज्य है जो जिसमें जनसंख्या घनत्व सबसे निम्न है? तो राइट आंसर है option number C Assam. Assam राज्य। Right answer option number C Assam राज्य है जहां पर जनसंख्या घनत्व निम्न है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रोगों में कौन सा जलजन्य रोग है? यानी जल से फैलने वाला कौन सा रोग है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अतिसार। अतिसार रोग को ही डायरिया के नाम से जाना जाता है। डायरिया ही अतिसार को कहा जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत है। तो ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत क्या है? तो ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत है उद्योग, मोटर वाहन और लाउड स्पीकर। हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी हमारा राइट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, चेन्नई पतन किस प्रकार का पतन है? तो चेन्नई प्रकार किस प्रकार का पतन है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कृत्रिम। कृत्रिम का मतलब होता है जो मानव द्वारा निर्मित किया गया है, यानी मानव के द्वारा बनाया गया को ही कृत्रिम कहा जाता है। तो चेन्नई पतन कृत्रिम प्रकार का प्रथम है। अगला प्रश्न है, भारत के आयात व्यापार का सर्वप्रमुख पदार्थ है। भारत के आयात व्यापार का सर्वप्रमुख पदार्थ कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पेट्रोलियम पदार्थ। पेट्रोलियम पेट्रोलियम जो पदार्थ है वो भारत के आयात व्यापार का सर्वप्रमुख पदार्थ है। अगला प्रश्न है, भारत एक सदस्य है, यानी भारत किसका सदस्य है? तो राइट आंसर है option number A SAFTA. SAFTA का सदस्य है भारत। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है? किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चीनी तिब्बती। चीनी तिब्बती right answer option number D. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, 2011 की जनसंख्या के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? 2011 की जनसंख्या के अनुसार देखा जाए तो भारत की जनसंख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 121 करोड़। 121 करोड़ भारत की जनसंख्या है 2011 के अनुसार। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में कौन औद्योगिक औद्योगिक नगर है? कौन सा है जो औद्योगिक नगर है? तो राइट आंसर है option number A Jamshedpur. Jamshedpur को ही औद्योगिक नगर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है 2011 की जनसंख्या के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है? तो राइट आंसर है option number A Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh जो राज्य है वह जनसंख्या घनत्व का सबसे कम है 2011 के जनगणना के अनुसार। और दो जो जनगणना है फ्रेंड्स, जो जनगणना है वह हर 10 वर्ष के बाद होता है। अगला प्रश्न है 2011 के जनसंख्या के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दस point four one crore. Ten point four one crore जो है वो 2011 की जनसंख्या के अनुसार बिहार की जनसंख्या थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्य में से किस जनसंख्या सर्वाधिक, किस जो है जन जन जनसंख्या सर्वाधिक है, किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यूपी की। उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है वो भारत में सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण का उत्तरदायित्व पर है, किसके उत्तरदायित्व पर राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण होता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी केंद्र सरकार। केंद्र सरकार का दायित्व होता है राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण में। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है किस नदी में नाव नहीं चल सकती है? कौन सा नदी है जिसमें नाव नहीं चल सकती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नर्मदा नदी। नर्मदा नदी में नाव नहीं चलाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहरलाल नेहरू समुद्री पतन अवस्थित है? यानी जो जवाहरलाल नेहरू समुद्री पतन है वो कौन से राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number C Maharashtra. Maharashtra राज्य में जो जवाहरलाल नेहरू समुद्री पतन स्थित है। अगला प्रश्न है सुंदरवन किस राज्य में स्थित है? तो सुंदरवन जो है वो किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा option number B Paschim Bengal. Paschim Bengal में सुंदरवन राज्य स्थित है। अगला प्रश्न है एन्नोर पतन किस राज्य में स्थित है? जो एन्नोर पतन है वो किस राज्य में स्थित है? स्थित है तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Tamil Nadu. Tamil Nadu राज्य में स्थित है एन्नोर पतन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है तूतीकोरिन पतन स्थित है। तूतीकोरिन पतन किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर है option number C Tamil Nadu. Tamil Nadu राज्य में है तूतीकोरिन पतन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्थलबद्ध पोताश्रय है? कौन सा जो है स्थलबद्ध पोताश्रय है? तो राइट आंसर है option number C Visakhapatnam. Visakhapatnam एक स्थलबद्ध पोताश्रय है। अगला प्रश्न है, पूर्वी पश्चिम गलियारा जोड़ता है। पूर्वी पश्चिम जो गलियारा है वो किसको जोड़ता है? तो राइट आंसर है option number D, option number D Silchar और पोरबंदर। सिलचर और पोरबंदर को जोड़ता है। अगला प्रश्न है, भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? जो भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं हमारा राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? तो औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, यानी जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण, इन तीनों से जो होता है औद्योगिकरण प्रदूषण फैलता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, नाफ्टा अस्तित्व में आया है। नाफ्टा किस वर्ष अस्तित्व में आया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1994। 1994 में नाफ्टा अस्तित्व में आया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन अपकर्ष कारक है? अपकर्ष कारक निम्न में से कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, यानी शहरीकरण, औद्योगिकरण और तृतीय कार्यों की प्रमुखता, इन सभी जो है ये अपकर्ष कारक में स्थित है। अगला प्रश्न है, विश्व की जनसंख्या किस वर्ष सात बिलियन हो गई है? यानी कि विश्व की जो जनसंख्या है वो किस वर्ष सात बिलियन हो गई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2011 के जनसंख्या के 2011 के जनसंख्या के अनुसार, यानी जनगणना के अनुसार विश्व की जनसंख्या सात बिलियन हो गई है। अगला प्रश्न है, उन देशों में कौन जननीकरण संक्रमण की अंतिम अवस्था में है? जननीकीकरण संक्रमण की अंतिम अवस्था में है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जापान। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के आयु लिंग पिरामिड की आकृति है। ऑस्ट्रेलिया के आयु लिंग पिरामिड की आकृति किस प्रकार की आकृति है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी घंटी नुमा। घंटी नुमा आकृति ऑस्ट्रेलिया के आयु लिंग पिरामिड की आकृति है।
अगला प्रश्न है, भारत के निजीकरण एवं वैश्वीकरण की नीति अपनाई गई है। किस वर्ष भारत में निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति अपनाई गई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1991 में। 1991 में भारत में निजीकरण एवं वैश्वीकरण की नीति अपनाई गई है। अगला प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार वहन होता है, यानी भारत का अधिकांश जो विदेशी व्यापार है वो कैसे किसमें अवस्थित होता है, व्यवहार का वहन होता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी समुद्र और वायु द्वारा। समुद्र और वायु द्वारा भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार वहन होता है। अगला प्रश्न है, योजना आयोग का गठन कब हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर जितने भी प्रश्न देखा देख रहे हैं आप सभी लोगों, सारे के सारे आपके एग्जाम के लिए सिलेक्टेड क्वेश्चंस है। अगर आप इन्हीं प्रश्नों को कर कर जाते हैं तब भी आप एग्ज़ाम में बहुत अच्छा मार्क्स ला सकते हैं, इसीलिए आप सभी प्रश्न को ध्यान से करिए। तो योजना आयोग का गठन कब हुआ था? योजना आयोग का गठन हुआ था, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1950 को। 1950 को योजना आयोग का गठन हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सूचना औद्योगिक औद्योगिकी केंद्र है? कौन सा जो सूचना औद्योगिकी केंद्र है? राइट आंसर है option number C Bangalore. Bangalore जो है वो सूचना औद्योगिकी केंद्र स्थित है बंगलोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर दक्षिणी गलियारा जोड़ता है। उत्तर दक्षिणी गलियारा किसको जोड़ता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी श्रीनगर और कन्याकुमारी। श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने का काम उत्तर दक्षिणी गलियारा करता है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सा शहर ग्रांड ट्रंक सड़क का स्थित नहीं है? कौन से शहर है जो ग्रांड ट्रंक सड़क पर स्थित नहीं है? तो राइट आंसर है हमारा option number D Lucknow. Lucknow शहर जो है ग्रांड ट्रंक सड़क पर स्थित नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा पतन पूर्वी तट पर स्थित स्थित है? कौन सा जो पतन है वो पूर्वी तट पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चेन्नई। जो चेन्नई शहर है वो पूर्वी तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारत को इंटरनेट की सुविधा प्राप्त हुई थी? तो किस वर्ष भारत को इंटरनेट की सुविधा प्राप्त प्राप्त हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1988। 1988 को भारत को इंटरनेट की सुविधा प्राप्त हुई थी। अगला प्रश्न है, वर्ष 2010-11 में निम्नलिखित में कौन कौन भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी था? 2010-11 के बीच में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी कौन था? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका 2010-11 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में किस में प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है? कौन सा राज्य है जिसमें प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है? तो राइट आंसर है option number B Assam. Assam राज्य में सबसे प्रथम बार तेल इसी राज्य में मिला था, यानी प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है असम राज्य के डिगबोई क्षेत्र में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र किस शहर के निकट अवस्थित है? तो रावत भाटा परमाणु केंद्र किस शहर के निकट स्थित है? राइट आंसर है option number B Kota. Kota में स्थित है रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? चीनी का सबसे दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर है option number C Uttar Pradesh. Uttar Pradesh जो है वो चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है। हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोलकाता और हावड़ा। कोलकाता और हावड़ा हुगली नदी जो है वो औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पहले स्थापित की गई लौह इस्पात कंपनी निम्नलिखित में से कौन सी है? यानी भारत में सबसे पहले लौह इस्पात कंपनी कौन सी है, उसका नाम क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी टाटा लौह इस्पात कंपनी, यानी टिस्को कहा जाता है। टाटा लौह एंड इस्पात कंपनी यानी टिस्को भारत में सबसे पहले स्थापित की गई लौह इस्पात कंपनी है। अगला प्रश्न है, सोलापुर किस उद्योग के लिए जाना जाता है? जो सोलापुर उद्योग है वो किस उद्योग के लिए जाना जाता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सूती वस्त्र। सूती वस्त्र जो उद्योग है वो सोलापुर उद्योग के लिए जाना जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन लौह अयस्क उत्पादन केंद्र है? तो कौन सा जो उत्पादन केंद्र है जो लौह अयस्क है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बादाम पहाड़। बादाम पहाड़ जो है वो लौह अयस्क उत्पादक केंद्र है, बादाम पहाड़। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन बॉक्साइट से संबंधित नहीं है? कौन है जो बॉक्साइट से संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गया। बया गया जो है वो बॉक्साइट से संबंधित नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत में पाए जाने वाले कुल कोयला का कितना प्रतिशत बिटुमिनस प्रकार का है? तो भारत में पाए जाने वाले कुल कोयला का कितना प्रतिशत बिटुमिनस प्रकार का है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अस्सी प्रतिशत। अस्सी प्रतिशत जो कोयला है भारत में वो बिटुमिनस प्रकार का कोयला है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रोगों में से कौन वायुजनक नहीं है? कौन सा रोग है जो वायु से नहीं फैलता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नेत्र श्लेष्मा शोथ। नेत्र श्लेष्मा शोथ वायु द्वारा नहीं फैलने वाली बीमारी है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, शुष्क क्षेत्रों में मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। शुष्क जो क्षेत्र है उसमें मृदा अप, मृदा अपरदन का मुख्य कारण कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वायु अपरदन। वायु अपरदन के कारण ही शुष्क क्षेत्र में मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो राइट आंसर है option number D, Hajipur. Hajipur Hajipur. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, जनसंख्या घनत्व का संबंध है। जनसंख्या घनत्व का संबंध किससे है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जनसंख्या एवं क्षेत्रफल से। जनसंख्या घनत्व का संबंध जनसंख्या एवं क्षेत्रफल से है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जन, जनसंख्या वाला क्षेत्र है? कौन सा जो क्षेत्र है वो विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ध्रुवीय प्रदेश। ध्रुवीय प्रदेश जो है वो एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? कौन से महाद्वीप है जिसमें जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B, Africa. Africa जो द्वीप है उसमें जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हथकरघा उद्योग है। हथकरघा किस प्रकार का उद्योग है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुटीर उद्योग। कुटीर का मतलब होता है छोटा उद्योग। हथकरघा उद्योग एक छोटे प्रकार का यानी कुटीर उद्योग है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भाखड़ा नांगल परियोजना अवस्थित है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस राज्य में यानी किस नदी पे स्थित है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सतलज नदी। सतलज नदी पर स्थित है भाखड़ा नांगल परियोजना। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, गोदावरी बेसिन कहाँ है? तो गोदावरी बेसिन कहाँ स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दक्षिणी भारत। दक्षिणी भारत में स्थित है गोदावरी बेसिन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, पराद्वीपीय बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो पराद्वीपीय बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है option number B Orissa. Orissa राज्य में स्थित है पराद्वीपीय बंदरगाह। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किस नदी पर तथा किस दो स्थानों के बीच पड़ता है? यानी राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक जो है वो कौन से नदी पर है और किस दो स्थानों को, दो स्थानों के बीच को जोड़ता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गंगा नदी पर स्थित है और हल्दिया और इलाहाबाद को जोड़ने का काम करती है। राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है वो गंगा नदी पर है और हल्दिया से इलाहाबाद को जोड़ने का काम करती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? कौन सा वह वर्ष है जिसमें पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1923, 1923 में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भरमौर जनजातीय क्षेत्र भारत के किस प्रांत में स्थित है? भरमौर जो जनजाति है वो भारत के किस प्रांत में, किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर है option number B Himachal Pradesh. Himachal Pradesh राज्य में भरमौर जनजाति स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में किस की साक्षरता दर उच्चतम है? कौन से केंद्र शासित प्रदेश है भारत के जो उच्चतम साक्षरता दर है? तो राइट आंसर है option number D Lakshadweep. Lakshadweep right answer है ऑप्शन नंबर डी लक्षद्वीप। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, 2011 के जनसंख्या के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? 2011 के अनुसार अगर हम बात करें तो भारत की जनसंख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर 2011 के जनसंख्या के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक जनवृद्धि की अवधि है। कौन सा वो वर्ष था जिसमें जनवृद्धि की अवधि सबसे ज़्यादा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1991 से 2001, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के बीच में भारत में सर्वाधिक जन वृद्धि की अवधि है। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस बताया गया है ये सारे के सारे आपके एग्जाम के लिए सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं और इसी प्रकार हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।